हेलो दोस्तों, मैं दिंपी उपल स्वागत करती हूँ आपका अपनी यूट्यूब चैनल पे तो आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने कुछ ऐसे पेरेंटिंग टिप्स शेयर करना चाहती हूँ जो की आपके बच्चे की ग्रोथ और उसकी डेवलेप्मेंट में हेल्पुल हो लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज हिट दे बेल आइकन ताकि बाकी वीडियोस की इंप्रमिशन आप तक पहुँच पाए दोस्तो आप लोगोंने अक्सर ऐसा सुना होगा फस स्कूल इजिगर हों यानि की आपका पहला स्कूल आपका घर ही होता है जी हाँ घर ही एक ऐसा स्कूल है यहाँ पे आप बोलना हसना खेलना पहला अक्षर चलना हर एक छोटी से चोटी चीज सीखते हैं तो मेरा टिप यह है कि आप अपने घर के इन्वाइर्मेंट को क्रियेटिव बनाईए जो कि आपके बच्चे के लिए काफी हेल्फुल हो उसके साथ आप छोट-छोटी क्रियेटिव चीजे कर सकते हैं उसके साथ मैक्जिमम ट्राइ कीजिए टाइम स्पैन करने का उसकी प्रॉब्लम्स डिसकस कीजिए और स्कूल से वो आया है दिन भर में उसने क्या किया है उसने आज क्या सीखा है तो ये सब आपको करना बहुत ज़रूरी है ये आपके बच्चे की ग्रोथ के लिए काफी हैल्फिंग होगा तो मेना नेक्स पॉइंट है वैल्यो अफ मनी पैसे की महत्यपूरिता जी हाँ ये बच्चे को समझाना बहुत ही ज़ादा ज़रूरी है ताकि पैसा कितना इंपॉर्टेंट है लाइफ में सेविंग बहुत ज़रूरी है हर बच्चा अपने पिरेंच की आगे महंगे ट्वाइस की या कुछ अपने एक्सपेक्टेशन रखता है कई पिरेंच उसको फुल्फिल कर पाते हैं कई नहीं कर पाते हैं तो मैं यह समझाना चाहती हूं कि आप अपने बच्चों की एक्सपेक्टेशन को रोको मत उनकी कोई भी चीज वो खरीदना चाहते हैं उस पे आप फुल स्टॉक मत लगाओ आप उनको मनी सेविंग बनाओ ताकि वो पैसा क्लेक्ट करें जैसे कि वो कोई भी अच्छा काम करते हैं आप उसके लिए उसको पॉइंट से कुछ रूपीज देना शुरू करतो या घर पे कोई गैस्ट आता है तो उनको कोई गिफ्ट मिलता है या पैसे मिलता है उसको क्लेक्ट करना स्टार्ट करवाईए इससे क्या होगा बच्चे के अंदर वो क्रिएटिविटी स्टार्ट होगी कि मुझे ये ट्वाई खरीदना है तो मुझे उसके लिए पैसे क्लेक्ट करने पड़ेंगे इससे दो फाइदे हैं एक तो बच्चे की कैल्पिलिशन काफी स्ट्रॉंग होगी और दूसरा बच्चा मनी की वैल्यू समझेगा उसको सेव करना सिखेगा तो मेरे नेक्स टिप है क्रिएट सेल्फ डिपेंडेंसी यानि कि आत्म निर्भरता ये चीज बच्चे में क्रिएट करना बहुत ज़ादा ज़रूरी है होता क्या है एचली कि बच्चा जब स्कूल से आता है तो मदर स्पेशली बहुत ज़ादा पैंपरिंग शुरू कर देती है और बच्चे के लिए स्पेशली कि मेरा बच्चा से आया हुआ है ठका हुआ है इसको कोई काम नी बताना इसके बाद इसको खेलने जाना है बच्चे को प्रोटेक्टिंग में गूम हो जाता है कही ना कहीं उसको यह लगता है कि मेरा हर छोटा से छोटा काम मेरी ममा कर रही है दो बेल बजी ममा बोलेगी बेटा आप बैटो मैं डोर उपन करती हूँ बेटा आप बैटो मैं आपके लिए पानी लाती हूँ मैं आपके लिए खाना लाती हूँ बच्चे की केर कीजिए बच्चे को प्रोटेक्ट कीजिए लेकिन ओवर में बच्चे को सेल्फ डिपेंडेंट बनाईए ठीक है बच्चा स्कूल से आया है उसको कुछ टाइम के लिए rest चाहिए, आप proper rest दो, लेकिन उसको आप अपना काम करना खुद सिखाए, क्योंकि हर वक्त आप उसके साथ नहीं रहोगे, तो ये self-dependency, जब बच्चा सी, बच्पन सही उसमें ये चीज सिखाना शुरू कर देजे, ताकि future में न उसको ये problem हो, न की परसंसा करना, जी हाँ, criticism तो हम बच्चे का बहुत जदी कर देते हैं, लेकिन appreciate करना भूझ जाते हैं, एक बात हमेशा याद रखेगा, आपको जब भी बच्चे को appreciate करना हो, तो सब के बीच कीजिए, और criticize करना हो, तो privately कीजिए, appreciating से क्या होगा, उसकी अंदर की willpower strong जब उसकी चार लोगों में या आपके घर कोई आया हुआ है, आप उसकी तारीफ करोगे, आप उसको encourage करोगे, वो boost up होगा, कि हाँ, ममा मेरी तारीफ कर रही है, लेकिन हाँ, जब वो गलती करें, आपने उसको गलती को समझाना भी है, लेकिन criticize हमेशा private में करो, ताकि बच जो के हर काम में involved हो, उनसे पूछो उन्होंने पूरे दिन में क्या किया है, उनका किस चीज में interest है, घर में ऐसा आप create कर सकते हो, उनके mind को समझने की कोशिश कीजिए, उसके लिए आपको अपना time देना बहुत ज़रूरी है, तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, अग अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में